दोस्तों, आज की वीडियो में हम कंपेयर करेंगे बोट के Airdopes 100 वाली ईयरबड्स को boult Audio के X50 वाले मॉडल से, क्योंकि दोनों ही ईयरबड्स जो हैं वो आपके 1100 से 1200 1300 के बीच अभी रिसेंटली इंडिया में लॉन्च हुए हैं और दोनों का प्राइस ऑलमोस्ट आसपास पचास सौ रुपये का ही फर्क है। तो आज की वीडियो आपको दोनों को कंपेयर करके बताएंगे, ताकि अगर आप भी इन दोनों ईयरबड्स में से कंफ्यूज हैं कि कौन सा आपको लेना चाहिए तो आपको वीडियो पूरा हेल्प करेगा। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहे। तो आपको पहले बॉक्स दिखा देता हूँ, तो आप देखेंगे कुछ इस तरीके की पैकिंग में आते हैं आपके बोट्स के Airdopes वाले। बैक साइड में इसके पूरे फीचर्स वगैरह मेंशन करके अगर आप यहाँ पे देखें, वैसे अगर आपको boult Audio का दिखाऊं तो boult Audio का जो X50 वाला मॉडल या अगर आप x30 भी देख रहे हैं वो सेम टू सेम इसी तरीके के बॉक्स में आता है। दोनों के फीचर्स में कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो बॉक्स इस तरीके से आता है, बॉक्स को करते हैं साइड और आपको दिखाता हूँ किस तरीके का चार्जिंग केस है और किस तरीके के आपको ईयरबड्स मिलते हैं। फिर टेक्निकल फीचर्स का कंपेरिजन करते हैं। तो सबसे पहले अगर आपको बोट वाले का चार्जिंग केस दिखाऊं Airdopes का, तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इसका डिजाइन है। अगर आप देखें तो ये इस तरीके का डिजाइन आता है, दिखने में कॉम्पैक्ट है और दिखने में थोड़ा मैट फिनिश में आता है। बैक साइड में आपको टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, प्लस आपको यहाँ पे रीसेट करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो इसका सबसे पहला प्लस पॉइंट ये हो जाता है, अगर आप इसको परचेस कर रहे हैं और आप में कभी भी ईयरबड्स में प्रॉब्लम आती है, लेफ्ट ईयरबड या राइट ईयरबड वाली, मतलब वर्किंग not working वाली, तो उस केस में आप इस बटन को प्रेस करके रीसेट कर सकते हैं। यही चीज़ अगर हम boult Audio का चार्जिंग केस देखें तो उसका केस जो है वो कैप्सूल वाले डिजाइन में आता है और अगर आप देखें तो यहाँ आपको चार्जिंग इंडिकेटर मिल जाती है। तो उसका एक प्लस पॉइंट ये वाला है कि अगर आपको कल को कंफ्यूजन है कि आपका चार्जिंग केस कितने बैटरी परसेंटेज है, तो इस केस में आप यहाँ से पता लगा सकते हैं। यहाँ पे देखें तो यहाँ पे भी आपको टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, तो इससे आप टाइप सी के चार्जिंग पोर्ट से पता लगा सकते हैं। बट इसके केस में आपको कहीं भी रीसेट का बटन नहीं मिलता। तो अगर आपको रीसेट करना है तो आगे अंदर जो ईयरबड्स को टच करके प्रेस करने का ऑप्शन बताया गया होता है, आपको वो वाला रूल फॉलो करना पड़ेगा। तो इसके केस में आपको यहाँ पे रीसेट बटन मिल जाता है, बट इसके केस में नहीं मिलता है। इसके केस में जो आपको चार्जिंग केस का बैटरी परसेंटेज है वो पता लगाना बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि ये थोड़ा जो ब्लिंकिंग नॉन ब्लिंकिंग वाला कंपनी ने तरीका बता रखा है वो मुझे समझ नहीं आता, ना ही किसी और को भी समझ आने वाला है। बट इसके केस में आपको चार लेवल इंडिकेटर मिल जाते हैं, इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि कितना बैटरी परसेंटेज है। बाकी केस का डिजाइन देखें तो मुझे दोनों का ही केस का डिजाइन अच्छा लगा, क्योंकि दोनों दिखने में भी में भी अच्छे हैं और डिजाइन भी कॉम्पैक्ट है। अब आपको अगर ईयरबड्स दिखाऊं तो चार्जिंग केस से दोनों को बाहर निकालते हैं। अगर आप डिजाइन देखें तो इसके डिजाइन में आपको कहीं भी ईयर टिप्स लगाने की जरूरत नहीं मिलती है, बट इसके केस में आपको ईयर टिप्स लगाने पड़ते हैं। इसका बेनिफिट ये होता है कि ईयर टिप्स ना लगाने की वजह से ये आपके ईयर्स में प्रॉपर फिट भी रहते हैं, और इसका एक बेनिफिट ये होता है कि अगर आपको कल को बाहर से कोई आवाज़ वगैरह लगा रहा है तो आपको सुनाई देगी। बट जो इनका केस है boult Audio का, इसमें ईयर टिप्स का लॉस ये है कि आपको अच्छा साउंड क्वालिटी सुनने को तो मिलेगा, बट अगर आपको कोई बाहर आवाज़ वगैरह लगा लगा रहा है या अगर आप इसको रोड में पहन के चल रहे हो तो आपको बाहर की जरा भी आवाज़ नहीं आएगी, जो आपके लिए थोड़ा नुकसानदायक हो सकता है। डिज़ाइन पॉइंट ऑफ व्यू देखें तो मुझे दोनों का डिज़ाइन देखने में अच्छा लगता है, बस इसका साइज़ जो है बोट वाले का वो थोड़ा सा छोटा है कंपेयर टू boult Audio से, बट डिज़ाइन में दोनों में कोई भी कमी नहीं है। बात करें टच कंट्रोल्स की, तो टच कंट्रोल्स के मामले में आपको सारे टच कंट्रोल्स प्रॉपर वर्किंग मिलते हैं। इसमें जो एक डिसएडवांटेज हो जाता है जो आपके बोट वाले में, आपको यहाँ पे वॉल्यूम कंट्रोल नहीं मिलता है। मतलब अगर आपको वॉल्यूम को कंट्रोल करना है, आवाज़ को कम ज़्यादा करना है, तो आपको उस केस में इसका जो स्मार्टफोन जिससे भी आपने इसको कनेक्ट कर रखा वहाँ से ही आपको आवाज़ को कम ज़्यादा करना पड़ेगा। बट Boult Audio के इसमें ऐसा नहीं है, आप यहाँ से ही आवाज़ को कम ज़्यादा कर सकते हैं। बाकी जो रिमेनिंग आपके टच कंट्रोल्स होते हैं, प्ले पॉज करने का, प्रीवियस नेक्स्ट करने का, वॉइस असिस्टेंट का, कॉलिंग फीचर वगैरह, वो सारे आपको कॉमन कंट्रोल्स दोनों में मिल जाते हैं। इसमें आपको बीस्ट मोड ही मिलता है, मतलब आपको इसमें लो लेटेंसी वाला मोड मिलता है। इसके केस में भी आपको लो लेटेंसी मिलती है, मगर इसके केस में जो बोट वाला है उसमें लो लेटेंसी की जो वैल्यू है वो कहने के लिए लो लेटेंसी है, उसका कोई यूज़ नहीं है। बट दोनों के केस में अगर आप दोनों ईयरबड्स को गेमिंग के पॉइंट ऑफ व्यू लेने का प्लान कर रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा दोनों के दोनों ईयरबड्स आपके लिए गेमिंग के लिए नहीं बने, तो इनमें अपना पैसा वेस्ट मत करिएगा, दोनों को लेने का कोई सेंस नहीं है। और बात करें इसमें कोई और मोड मिलता है या नहीं मिलता फीचर, तो इसके केस में आपको बोट में कोई भी फीचर नहीं मिलता है। मगर हम Boult Audio के देखें तो आपको इसमें एक म्यूजिक मोड मिल जाता है जिसमें आप तीन म्यूजिक मोड्स में जा सकते हैं। पहला रॉक, दूसरा बेस बूस्ट और तीसरा हाई फाई म्यूजिक। अब दिखने में आपको तीन मोड यहाँ पे लग सकते हैं, मगर तीनों मोड में अगर आप चेंज करेंगे तो जिसमें से एक लौता जो है वो बेस वाला है, जिसमें आपको पाँच से दस परसेंट का वॉल्यूम में में भी डिफरेंस दिखेगा, प्लस जो साउंड है उसमें भी हल्का सा ज़्यादा बेस देखने को मिलेगा अगर सॉन्ग में बेस है तो। बाकी जो रिमेनिंग हाई फाई और रॉक आपको रॉक वाला मिल जाता है वो ठीक ठीक है, बट आपको ज़्यादा मेजर डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा अगर आप उसको ऑन भी कर रहे हैं या ऑफ भी कर रहे हैं। बट आपको इसमें ये वाला मोड का फीचर मिल जाता है। बात करें आगे इनकी चार्जिंग टाइम और प्ले टाइम पर, तो चार्जिंग टाइम यूजली आपका कोई सा भी ईयरबड उठा ले डेढ़ से दो घंटा ही लगता है, चाहे कंपनी कितना भी क्लेम कर ले फुल चार्ज करने के लिए डेढ़ से दो घंटे का टाइम लगता है। बाकी अगर प्ले टाइम की बात करें तो उसमें मैं कमेंट नहीं करूंगा, क्योंकि हर कंपनी अपने हिसाब से डिज़ाइन करते हैं कि हमें दस मिनट में साठ मिनट चलेगा या दस मिनट में दो सौ चालीस मिनट चलेगा, उसमें मैं कोई कमेंट नहीं करूंगा, ना ही उन वैल्यूज़ में जाऊंगा। बात करें दूसरे फीचर्स की तो ऑलमोस्ट आपको सब कुछ सेम ही मिलता है। कॉल क्वालिटी की बात करें तो दोनों के दोनों के केस में आपको क्वाड माइक ENX technology मिल जाती है, जो कि ओके टेक्नोलॉजी है। आप इसको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन जैसा फीचर ना समझे, ये ओके ओके फीचर है। बट कॉल क्वालिटी की बात करें तो दूसरे एंड पे पर्सन को आपकी जो ऑडियो आने वाली है वो ठीक ठाक आएगी। आप ऐसे ना सोचे बहुत बेकार आएगी, बट एवरेज से थोड़ी अच्छी आएगी, मगर एक्सीलेंट वॉइस की तो आप आ, सोचे भी ना, वो ओके आएगी। साउंड क्वालिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगेन मैं बोट वाला रिकमेंड नहीं करूंगा। प्रॉब्लम ये है कि कंपनी ने इसका डिज़ाइन तो अच्छा बनाया, बट अगर आपको अच्छा बेस वाला साउंड चाहिए, जैसा बोट अपने म्यूजिक के लिए फेमस भी है साउंड क्वालिटी के लिए, तो वो आपको इस केस में थोड़ा कम देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर आपको ऐसा साउंड चाहिए तो उस केस में आपको इन ईयरबड्स को ईयर्स के अंदर टाइट करके प्लग करना पड़ेगा। मतलब अगर आप इनको अपने ईयर्स में प्लग करेंगे तो आपको फोर्स लगा के थोड़ा अंदर को पुश करेंगे तो आपको अच्छी साउंड क्वालिटी देखने को मिलेगी। अगर आप इनको नॉर्मल अपने ईयर्स में रख देंगे तो उस केस में आपको साउंड क्वालिटी नॉर्मल ही देखने को मिलेगी। बट अगर हम Boult Audio की बात करें तो इनकी ईयर्स में फिटिंग ऐसी आती है कि अगर आपने एक बार नॉर्मल लगा लिया और इसमें ईयर टिप्स भी है तो आपको साउंड क्वालिटी देखने की ज़्यादा अच्छी सुनने को मिलेगी, क्योंकि ये प्रॉपर ईयर्स में फिट हो जाते हैं तो आपको यहाँ पे ऐसी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलने वाली है। बट बोट के केस में आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो साउंड क्वालिटी तो ओके है, बट ईयर फिटिंग के कारण, क्योंकि यहाँ पे ईयर टिप्स नहीं है, यहाँ पे ईयर टिप्स हैं, तो उसके कारण आपका Boult Audio आपको ज़्यादा अच्छा साउंड क्वालिटी प्रोवाइड करेगा। गेमिंग के पॉइंट से मैंने आपको बता ही दिया कि गेमिंग के पॉइंट से लेने का कोई सेंस नहीं है, दोनों में से किसी भी ईयरबड को आपके पैसा वेस्ट ही होगा। बाकी टेक्निकल फीचर्स इसमें कोई मेजर है नहीं, बैटरी वगैरह मैं उनमें जाऊंगा नहीं क्योंकि ये सारे कंपनी क्लेम करती हैं और जिनको मैं टेस्ट करके नहीं बता सकता कि आपको कितना एक्चुअल में टाइम मिला प्ले टाइम इन दोनों को लेने पे। और कोई अगर आपके मैंने दोस्तों अभी भी डाउट है इन दोनों ईयरबड्स से रिलेटेड बोट ब्रांड और boult audio से, तो आप कमेंट सेक्शन में आके क्वेश्चन कर सकते हैं, हम उसका जरूर रिप्लाई करेंगे। और आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।